नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, SMS infrastructure जो कि अवैध खनन किया यवतमाल जिले के दिग्रस में, इस संबंधित कुछ अहम जानकारी सूत्रों से हमें प्राप्त हुई है, वो जानकारी हम आप तक लेकर आए हैं। सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि सेंट्रल रेलवे का एक काम जो वर्धा से नांदेड़ तक का सेंट्रल रेलवे का पटरी बिछाने का काम था, उसमें SMS infrastructure limited और Raj Rajeshwari ये कंपनी, ये दोनों मिलकर ज्वाइंट वेंचर में इन्हें इस काम में काम करने का टेंडर प्राप्त हुआ। ये फेज 2 का काम था और लगभग 24 किलोमीटर का काम, ये रेल पटरी बिछाने का काम सेंट्रल रेल का था, जिसे SMS और Raj Rajeshwari को प्राप्त हुआ। अब सवाल ये उठता है कि ये खनन कैसे शुरू हुआ, अवैध काम का सिलसिला कैसे शुरू हुआ, तो मैं आज सारी बात जानकारी आपको देने वाला हूं। उससे पहले आपको ये बता दूं कि दोनों जो कंपनी काम कर रही है उस पर एक PMC करके कंपनी है, कंपनी बोलिए एजेंसी बोलिए, इनका काम है कि ये दोनों किस तरीके से काम कर रहे हैं उस पर नज़र रखने के लिए। नज़र क्या रखना है? नज़र ये रखना है कि रेल मार्ग में जो काम हो रहे हैं उसको ठीक तरीके से कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो PMC इसको अभी हम छोड़ देते हैं, PMC अपना काम कर रही है। अब सवाल ये उठता है, SMS infrastructure और Raj Rajeshwari ये दोनों मिलके किस तरीके से अवैध खनन किए हैं यवतमाल में, वो आज हम आपको बताने वाले हैं। यवतमाल के दो तालुका में काम है, एक दिग्रस और दूसरा दारवा। अब दिग्रस और दारवा में ये हुआ कि ये ज्वाइंट वेंचर में दोनों जो कंपनी काम कर रही है SMS और Raj Rajeshwari, इन्होंने दारवा से परमिशन निकाली। परमिशन किससे? दारवा के लिए, यानी कि एक लोकेशन 1 के लिए परमिशन निकाला इन्होंने खनिकर्म विभाग से। 18 करोड़ रुपए की रॉयल्टी इन्होंने वहां से परमिशन लिया, जो कि सेंट्रल रेलवे का काम है, इसलिए रॉयल्टी के पैसे इन्हें वापस भी रिफंड हो जाते हैं, जो हमें पास जानकारी है। अब सवाल ये उठता है कि यदि इन्होंने धारवा करके जो तहसील है, अगर वहां से इन्होंने उस लोकेशन का अगर परमिशन निकाला है, तो सूत्रों के हिसाब से जो हमारे पास जानकारी है उससे ये जानकारी है कि इन्होंने परमिशन तो निकाला है धारवा का, लेकिन खनन इन्होंने दिग्रस में भी किया, और जिसके बारे में लगातार हम आपको बता रहे हैं। उसमें से एक बड़ा एग्जाम्पल है जुम्मा मस्जिद, जिसको लेकर के उस समय के जो तत्कालीन तहसीलदार थे उन्होंने साफ तरीके से क्लीन चिट दिया है कि भाई हमने किसी तरीके का कोई परमिशन नहीं दिया है दिग्रस तहसील में इन्हें खनन करने के लिए। इन्होंने धारवा के लिए जब रॉयल्टी भरी थी तो ये दिग्रस में खनन कैसे कर सकते हैं, ये एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है, एक बड़ा सवाल है।
अब एक सेकंड के लिए मान लेते हैं कि खनि कर्म विभाग का एक टारगेट है, मान लेते हैं कि उसका टारगेट SMS और राज राजेश्वरी जैसी कंपनी आकर के उसे पूरा कर देती है और धारवा कर जो तहसील है उस तहसील के नाम से एक लोकेशन 1 के तरफ से इनका एक ETP भी उन्होंने ये कर लेती है, पैसा भर देते हैं। लेकिन क्या ये ETP का पैसा भरना यानी कि रॉयल्टी भर लेना एक तहसील से, यानी क्या इन्होंने खनि कर्म विभाग को खरीद लिया है क्या? अगर खरीद नहीं लिया है तो लोकेशन 1 से अगर इन्होंने परमिशन लिया है तो फिर विदाउट परमिशन दिग्रस में जुम्मा मस्जिद की सबसे आधिकारिक जमीन थी उस पर कैसे इन्होंने खनन किया, और ऐसे और भी कितने जमीनें हैं जहां से इन्होंने अवैध खनन किया है। जैसा कि मैंने आपको बताया था, SMS infrastructure company जो कि nagpur की कंपनी और इसके मालक जो है वो आनंद संचेती है, और आनंद संचेती जो हमारे पास जानकारी आई है वो अजय संचेती के भाई हैं। अब अजय संचेती कौन है ये हम आने वाले एपिसोड में आपको बताएंगे। दूसरी बात, इस संबंधित जो हमारे पास अहम सबूत लगे हैं इसमें जो जानकारी मिली है, अवैध काम, काम में अनियमितता, ऐसी कई तरीके के सवाल हैं, कई तरीके के इनके पास में कंप्लेन भी है विभाग के पास में, डिपार्टमेंट्स के पास में। अब डिपार्टमेंट्स के तरफ से वो डिस्ट्रिक्ट माइनिंग ऑफिसर हो या फिर एडिशनल कलेक्टर हो या फिर इस संबंधित जितने भी डिपार्टमेंट है उन सभी डिपार्टमेंट में क्या चीज़ें हो रही हैं, इस पे कंप्लेंट्स भी की गई हैं और इस कंप्लेन पे उनका क्या रुख होता है उनसे हम बातचीत करेंगे और आप तक लेकर आएंगे सिर्फ सच। तो बड़ी खबर यह है कि इन्होंने परमिशन कहीं और का लिया और खनन कहीं और का किया, यानी कि इतनी बड़ी हिम्मत, और हिम्मत कैसे आती है, जरूर क्या इन्हें कोई पॉलिटिकल सपोर्ट है और सपोर्ट कैसे है वो हम आपको साबित करके दिखाएंगे। आप देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ सिर्फ INBCN news पे। Thank you.